असलामुलेक। वर्ड इंफो के नाजरीन हुश्यामदीद। आज हम आपके लिए कुछ ऐसे 25 इंपोर्टेंट क्वेस्टन्स जो कि फिजिक्स लेक्ट्टर और सब्जेट स्पेशलिस्ट के लिए नियायती जुरूरी हैं। और यह मारा फर्स्ट कॉर्स है थर्मोडायमिक् पास एक टेंप्रेचर ऑफ मानस्टू सेम्टी थी सेंटीग्रेट इप्रेशर ऑफ एक एड कॉंस्टन वॉल्यूम बिकम जीरो इस तेंप्रेचर इसका आप ग्राफ में दे सकते हम दिखा है कि हर गयाइस का जो प्रेशर रहा इस पॉइंट पर जीरो हो जाता है तो वह ज नमर तू अन्यूटरल टेंप्रेचर थर्मो इलेक्टिक पावर इन थर्मो कपल इस तो इसका अंसर है जीरो और डिफरेंट टाइप्स के थर्मो कपा जीरो हमने आपको दिखाए हैं जिगर के अंदर प्रेचर नमर थी में अरब पास अला विच इस एप्लीकेबल ओनी तो इसका ठीक आंसर जिए हो राउल आ है यह एन्यू और फोर हमार पास प्रोसेसर और सिस्टम्स देट नौत इंवॉल्वीट और काल्ड जैनग असे हम सीस्टम में इंवॉल्वीट नहीं होती गिसे हम क्याते है यह एडीबेटिक परोसेस जैनी इसका आप्श्ण फी जोह है है वो correct answer है question number five second law of thermodynamics defines second law thermodynamics जो किस चीज़ को define करता है या किस चीज़ को define किया जाता है तो इसको define करने का एक तरिका entropy भी है तो इसके ठीक option जो इन options में है वो दी है entropy question number six है इंटर्नल energy of a substance depends on जानी इंटर्नल energy जो है किसी भी सबस्टांस की वो depend करती है उनकी temperature की कि उनकी जो kinetic energy हो कितनी है तो वो depend करती temperature पे तो इसका जो ठीक आंसर है वो है option a question number seven है the phenomenon of land and sea breeze is a result of जैनी ऐसा अमल जिसमें land और sea breeze जो हमारे पास इसके वजुद में आती है वो हमारे पास है convection इसमें none of these गल्दी से लगए इसका ठीक option है c convection operation question number eight which of the following should not change in isothermal operation जैनी ऐसी कौन सी quantity है जो हमारे पास isothermal operation में change नहीं होती है उसका हम constant रखते हैं उसका ठीक आंसर है temperature question number nine heat produced by friction is transferred जैनी जो heat friction की वज़े से पैदा होती है वो किस चाह से transfer होती है तो इसके ठीक answer है conduction की वज़े से एक conduction के अमल की वज़े से question number 10 जो है उसमें the quantity of heat required to raise the temperature of one gram of a substance by one centigrade is called यानि किसी भी quantity का अगर हमने एक दिग्री जो है अगर temperature increase करना हो one gram quantity ठीका तो वो क्या कर लाएगा तो इसका option C जो है वो ठीक है यानि specific heat question number 11 है हमारे पास the efficiency of a current engine depends on efficiency जो है current engine की वो किस चीज़ पर depend करती है तो यह depend करती है बोथ sink और जो source है हमारे पास इनके temperatures के ओपा यानि चुलिका temperature difference किया है यासे कि हमारे पास efficiency का formula भी हमने दिखाया गया किसमें q2 और q1 जानी sink और source के temperature पर depend कर रही है question number 12 है हमारे पास if the steam engines a and b have their sources at 900 Kelvin and 600 Kelvin their sinks at 450 Kelvin and 300 Kelvin respectively then यानि कि steam engine है हमारे पास a or b उनके जो sources हैं वो 900 Kelvin 500 Kelvin और 600 Kelvin और आगे आए यानि इस और cop säga सैंवह वो हमारे पास ना panora 500 Kelvin का source है तो gonna panora 500 Kelvin का source है और 600 Kelvin सब्सक्राइब जो से का हम तो सर्जींद के तो हमारे पास या रेशियो है से हमारे पास इन दोनों में जो Его आँछल नी से आती है तो इसका option जो ए है वह ठीए होगा यानि दोनों equally efficient होंगे question number 13 है thermodynamics variables are जो thermodynamics variables होते हैं वो pressure volume temperature और entropy होते हैं question number 14 है हमारे पास water can be boil at zero centigrade if the pressure of surrounding is यानि पानी जो है वो zero centigrade पर बोल हो सकता है अगर हम उसको pressure जो है उसको four mm of hg करते हैं mm of hg का मतलब होता mm of mercury नॉर्मली यह engineers जाब medical field में यूनिट इस्तमाल किया जाता है question number 15 है a carnage engine takes 300 calories of heat at 500 Kelvin and rejects 150 calories to sink the temperature of sink is calories हमारे पास unit है energy का और जो one calorie हो is equal होती है four point one eight joules के तो हमारे पास इसको calculation के बाद जो ठीक अंसर आता हो है 1000 Kelvin यानि इसका option a जो है वो ठीक है question number 16 में is in an irreversible cycle यानि जो irreversible cycle होती है जो reverse नहीं हो सकती है उसमें हमारे पास क्या चीज़ जो है उसका option तो देर इस आलवेज अगे न फैंट्रोपी जो हमेशा change होती है question number 17 changing entropy in a completely reversible cycle is यानि ऐसा system जिसमें हम totally उसको initial point से start करें और final point उसका वह initial point पे ही खतम हो यानि एक reversible cycle हो तो उसमें entropy का change क्या होता है तो ऐसे system में हमारे पास entropy का change जो है वो zero होता है जैसके आप फार्मूले में भी देख सकते हैं लिगर sf और si जो हमारे पास same हो जाएं तो इसका answer जो हमारे पास zero है question number 18 in kinetic theory of gases one assumes that the collision between the molecules are kinetic theory of gases हमारे पास हम किया assume करते हैं कि जो collision होती है molecule के दरिम्यान वो कि स्थनकी होती है तो इसका option A ठीक है यानि perfectly elastic होती है यानि इसमें किसी भी किसम का energy loss नहीं होता है question number 19 the pressure of gases directly proportional to जो pressure gases का pressure होता है किसके directly proportional होता है तो इसका ठीक answer है mean square velocity जैसे कि आप formula में भी देख सकते हैं कि pv is equal 2 by 3 n 1 by 2 mv square के अगर हम सब चीजे constant कर दें volume 2 by 3 और n और m तो हम कह सकते हैं जो p है वो directly proportional है mean square velocity के तो इसका option t जो है वो ठीक है question number 20 boys law is an example of boys law किसी एक्जेंपल है तो option इसका भी जो है वो ठीक है तो थर्मा को सेस question number 21 a gas which is strictly obeys gas law is known as यानि ऐसी गैस जो गैस ला को अबे करती हो यहां हमारे पास तीन जो है वो गैस लाव्ज है वो जाज ला और और आवगेड्रूज ला ऐसी जो इन तीनों को अबे करती हो इसको हम ideally परफेक्ट गैस कहते हैं तो इसका option भी जो है वो ठीक है क्वेस्टन अबर ट्वेंटी टू रेशो आफ स्पेसिफिक हीट्स फोरा मौन अटॉमिक याज इस तो हमारे पास पास मौन अटॉमिक गैस के लिए हो क्या है तो इसका अंसर्ण है वान रेशो 66 इसका प्रूब ज इसका option है हमारे पास वन रेशो फोर तो इसका प्रूफ जो है हमारे पास मजूवित है इसमें question number 24 mean free path of gas molecules is inversely proportional to is तो इसका ठीक अंसर्ण है प्रेशर आप फॉर्मूले से भी देख सकते हैं लैम्डा यानि मीन फ्री पास हम लैम्डा से प्रिजेंट करते हैं अगर हम बाग question number 25 coefficient of a viscosity of a gas is proportional to the square root of the absolute temperature इसका जो है ठीक आंसर है आप फार्मूले से भी देख सकते हैं कि जो हमारे पास viscosity है वो मू से रिप्रेजेंट की गई है और जो temperature है वादर रूट के अंदर है अगर हम बाग सब चीज़ी constant कर दें तो मू और temperature का जो relation बनता है वो inverse relation बनता है तो हम यहां से क्या सकते हैं सके root of the absolute temperature यह थी हमारी आज की presentation उमीद है आप साब को पसंद आएगी kindly हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको मजीद इसमें की अच्छी वीडियो बिना के देते रहें जो आपके लिए lecturer और subject specialist जैसे ए है